हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कवर करेंगे machine language के बारे में। तो सबसे पहले देखेंगे हम इसका मीनिंग, देन एग्जाम्पल लेंगे ताकि हम बेस्ट वे में समझ सकें कि machine language kya hai. देन हम कवर करेंगे इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस को। इसके अलावा इस वीडियो के रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं उन सबका टाइटल आपको यहाँ पे दिया गया है और इन सब का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले machine language का मीनिंग। machine language में यूज़ होता है ज़ीरो एंड वन का, तो ये ज़ीरो एंड वन शो क्या करते हैं वो हम देखेंगे। देन एक एग्जाम्पल देखेंगे ताकि हमें और ज़्यादा क्लैरिटी हो machine language के बारे में, कैसे ये काम करती है। और लास्ट में टॉपिक को हम क्लोज करेंगे इसकी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के साथ। तो सबसे पहले समझेंगे machine language का मीनिंग। machine language वो लैंग्वेज है जिसे computer ईजिली अंडरस्टैंड कर लेता है, लेकिन ये डिफ़िकल्ट होती है ह्यूमंस के लिए अंडरस्टैंड कर पाना, क्योंकि ये एक Low Level Languages है। अब Low Level Language kya hoti hai, अगर आपको ये समझना है तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वो चेकआउट कर सकते हैं। Machine language numeric codes zero and one को मिलाकर बनती है। इन ज़ीरो एंड वन को बाइनरी नंबर या बाइनरी कोड कहा जाता है। एज वी नो, तो जैसा हम जानते हैं computer इनपुट लेता है और आउटपुट देता है। तो computer की ये सबसे सिंपल एग्जांपल है कि computer एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो डेटा एज इनपुट लेती है, उसे प्रोसेस करती है और आउटपुट के रूप में उसे देती है। तो ये सिंपल एग्जांपल है। तो हम यही समझते हैं कि इनपुट दिया, प्रोसेस हुआ और आउटपुट आया, ठीक है। तो इस केस में जब हम machine language की बात करते हैं तो इसमें इनपुट और आउटपुट दोनों ही machine language में होते हैं। तो machine language kya hai, ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में। तो आपको इनपुट जब देना है वो भी ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में देना है, आप अपनी लैंग्वेज में नहीं देंगे उसे। जो इंग्लिश आप यूज़ करते हैं, जो भी आपको इंग्लिश आती है, जो भी कीवर्ड से आप टाइपिंग करते हैं, सॉरी कीबोर्ड से आप ए प्रेस करते हैं, बी प्रेस करते हैं, उसकी प्लेस पर आपको ज़ीरो एंड वन प्रेस करना है। ज़ीरो एंड वन में आप कमांड देंगे computer को, जो कि आज के टाइम में हम नहीं देते हैं, लेकिन पहले ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में ही computer को कमांड दी जाती थी। तो machine language computer की लैंग्वेज है जिसे वो ईजिली अंडरस्टैंड करता है। इसमें हम इनपुट बाइनरी नंबर या बाइनरी कोड में देते हैं जो कि ज़ीरो एंड वन है, और हमें आउटपुट भी बाइनरी नंबर या बाइनरी कोड में ही मिलती है। तो अब ये ज़ीरो एंड वन शो क्या करता है, अब देखिए इसमें डिफरेंट डिफरेंट इंटरप्रिटेशन है।
ज़ीरो शो करता है लो वोल्टेज को, वन शो करता है हाई वोल्टेज को। ज़ीरो शो करता है ऑफ को, मतलब इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई नहीं है। वन शो करता है ऑन, मतलब इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई आ रही है। देन ज़ीरो शो करता है फॉल्स को, वन शो करता है ट्रू को। ये तीन डिफरेंट इंटरप्रिटेशन है, लेकिन इनमें से ज़्यादातर जो यूज़ होती है वो है लो वोल्टेज और हाई वोल्टेज। जब आप लो वोल्टेज देते हैं तब वो ज़ीरो कोट होता है और जब हाई वोल्टेज होती है तब वो वन कोट होता है। computer यूज़ करता है इलेक्ट्रिसिटी का, तो अगर आपको computer को स्टार्ट करना है तो आपको इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ेगी उस केस में। तो ये ज़ीरो एंड वन शो करते हैं इलेक्ट्रिक पल्स को। इन शॉर्ट अगर हम कहें तो computer सिर्फ अंडरस्टैंड करता है डिजिटल सिग्नल्स को। वट एवर इनपुट, जो भी इनपुट आप देते हैं, और with whatever device you are giving, और किसी भी डिवाइस से आप देते हैं, चाहे वो कीबोर्ड है, माउस है, पेन ड्राइव है या जॉयस्टिक है, ये सारे इनपुट स्टोर होते हैं ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में, और अब ये आउटपुट भी आते हैं ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में। तो आई होप आप समझ चुके होंगे इस बात को कि मैं क्या समझाना चाहता हूँ। तो computer बेसिकली काम करता है आपका इलेक्ट्रिसिटी पर, और ये आपके पल्स, इलेक्ट्रिक पल्स को शो करता है। हाई वोल्टेज है, लो वोल्टेज है, तो जब भी आपको इनपुट देते हैं या आपकी आउटपुट आती है, देन स्टोरेज होती है आपकी मेमोरी में, वो सारा काम ए टू जेड ज़ीरो और वन की फॉर्म में ही होता है। बस फ़र्क इतना है कि पहले ये सारा काम हम ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में ही करते थे, एंड अब ये हम अपनी लैंग्वेज जो हम अंडरस्टैंड कर पाते हैं उसमें कर रहे हैं। जैसे इंग्लिश में तो आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं, लेकिन बैकग्राउंड में ये सारा काम ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में ही हो रहा है। अब देखते हैं machine language की एग्जाम्पल। 22 का बाइनरी कोड है 10110। इसी तरह 24 का बाइनरी कोड है 11000। 46 का बाइनरी कोड है 101110। इसी तरह ऐड का बाइनरी कोड है 00001 011। तो अब अगर हमें computer को कमांड देनी है कि आप ऐड करिए 22 एंड 24 को, तो ऐड का हमारे पास वैल्यू अवेलेबल है, ये है उसका बाइनरी कोड 00001 011। तो ये हमने उसका कमांड दी, ये कोड लिखा, देन 22 का बाइनरी कोड लिखा, देन 24 का बाइनरी कोड लिखा। अब computer ने उसे प्रोसेस किया और जो उसका आंसर है 46, वो आपको बाइनरी कोड के फॉर्मेट में प्रोवाइड कर दिया।
तो मैं समझता हूँ कि आप अच्छे से समझ चुके होंगे कि क्या है machine language और ये कैसे काम करती है। इनपुट भी आप वन ज़ीरो की फॉर्म में देते हैं और आउटपुट भी आपको ज़ीरो वन की फॉर्म में अवेलेबल होता है। अब जो मैंने पहले बात आपसे की उसी को मैंने क्वेश्चन अराइज के फॉर्म में कोट करने की कोशिश की है। अब जैसा कि हम जानते हैं कि हमने कभी भी ज़ीरो एंड वन जैसा इनपुट नहीं दिया है। हम ऐसी किसी भी लैंग्वेज में टाइप करते हैं जो हम अच्छे से जानते हैं, जैसे कि हिंदी और इंग्लिश। ये होता है लैंग्वेज ट्रांसलेटर की हेल्प से, जो कि है कंपाइलर, इंटरप्रेटर, Assembler एक्सेट्रा। ये कंपाइलर, इंटरप्रेटर, Assembler क्या है, इन सब का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। ये कन्वर्ट करते हैं सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में, जो कि है machine language. तो सोर्स कोड क्या है, जिस लैंग्वेज में आप कमांड दे रहे हैं, हिंदी हो या इंग्लिश हो, देन ऑब्जेक्ट कोड में उसे कन्वर्ट किया जाता है, जो कि ज़ीरो एंड वन मशीन की लैंग्वेज है। तो सिर्फ असेंबली और हाई लेवल लैंग्वेज ही ऐसी लैंग्वेज है जिसमें आप लैंग्वेज ट्रांसलेटर का यूज़ करते हैं कन्वर्ट करने के लिए सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में। सोर्स कोड जैसा मैंने बताया आपकी अपनी लैंग्वेज है और ऑब्जेक्ट कोड मशीन की लैंग्वेज है, जो कि ज़ीरो एंड वन है। अब ये असेंबली लैंग्वेज और हाई लेवल लैंग्वेज क्या है, इनका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अब इसका अपने वे में एक एग्जांपल लेते हैं। मैं सिर्फ हिंदी जानता हूँ और मैं एक जैपनीज़ गाय के साथ बात करना चाहता हूँ, इसलिए मुझे एक ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ेगी जो कन्वर्ट करेगा मेरी लैंग्वेज को जैपनीज़ लैंग्वेज में। इसी तरह ट्रांसलेटर होते हैं, वो हमारी लैंग्वेज को machine language में कन्वर्ट करते हैं या ट्रांसलेट करते हैं। अब लास्ट में हम देखेंगे इसकी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। तो एडवांटेजेस में सबसे पहला है machine language फास्ट और ज़्यादा एफिशिएंट है, क्योंकि computer इसे ईजिली अंडरस्टैंड कर पाता है। अब क्योंकि मैं ज़ीरो एंड वन में कमांड दे रहा हूँ, computer भी ज़ीरो एंड वन को अंडरस्टैंड करता है, तो जो भी हमारा कम्युनिकेशन होगा वो ज़्यादा फास्ट होगा। इसमें किसी भी ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है कोड को ट्रांसलेट करने के लिए, क्योंकि zero and one machine language है और computer डायरेक्टली उसे अंडरस्टैंड कर लेता है। अब डिसएडवांटेजेस का फर्स्ट पॉइंट है कि बाइनरी कोड को याद करके रखना पड़ता है। अब जैसा हमने देखा कि आज के टाइम में हम काफ़ी इजीली कैलकुलेशन कर लेते हैं, हमको वो नंबर प्रेस करना है एंड ऐड करना है तो हमारे पास जो भी रिजल्ट होगा कैलकुलेट करके आ जाएगा। लेकिन पहले हमें सारी कमांड ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में देनी पड़ती थी, जो कि काफ़ी ट्रिकी था हमारे लिए याद करके रख पाना। हमें सारी मेमोरी एड्रेसेस को याद करके रखना पड़ता था। Machine language में प्रोग्राम लिखते समय ये काफ़ी मुश्किल हो जाता था कि हम उसमें कोई चेंजेस कर सकें और एरर्स का पता लगा सकें।
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.